Hi everyone, welcome back again to my channel Replenish Education and I hope you are doing good. So guys, बात करते हैं आज अनदर government college से जहां assistant professor की वैकेंसीज रिलीज़ हुई हैं। नोटिफिकेशन का लिंक और सब चीज़ों का लिंक गाइज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और सारी डिटेल्स जानने के लिए वीडियो आप लोग लास्ट तक रन करिएगा ताकि आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाए, क्वारी रिजॉल्व हो जाए। सो, यहाँ पर जो है वैकेंसीज जो रिलीज़ हुई है देख लेते हैं। Shri Guru Nanak Dev Khalsa college university of Delhi से एफिलेटेड अनदर कॉलेज से वैकेंसी आई है। नोटिफिकेशन जो है एट्थ ऑफ नवंबर को गाइज ये रिलीज़ हुई थी। Assistant professor की पोस्ट रहेगी जहां पर आपको सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग सैलरी स्केल मिलने वाला है। लास्ट डेट है इसमें अप्लाई करने के लिए ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं या फिर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आने के दो हफ्तों तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक इन्होंने यहाँ पर भी दिया हुआ है। वैकेंसीज जान लेते हैं गाइज। यहाँ पर वैकेंसी है commerce में टोटल एटीन पोजीशंस है, economics four, English five, environmental studies one, Hindi four, history four, mathematics five, physical education में वैकेंसी है one, political science three, Punjabi three. So यहाँ पर टोटल सब्जेक्ट से वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ हुई है assistant professor की पोस्ट के लिए। अदर डिटेल्स जान लेते हैं गाइज। यहाँ पर ये नोटिफिकेशन उन्होंने अलग अलग दी हुई है। जैसे ये जो है आपकी यहाँ पर सिर्फ पोजीशंस के रिगार्डिंग है, जनरल इंस्ट्रक्शंस के लिए हम अदर पेज पर चलेंगे। यहाँ पर गाइडलाइंस, क्वालिफिकेशन, जनरल इंस्ट्रक्शंस और एडवर्टीजमेंट मैं आपको ऑलरेडी शो कर चुकी हूँ। सो जनरल इंस्ट्रक्शंस जान लेते हैं और उसके बाद हम लोग screening and shortlisting criteria जो है ये भी हम चेक कर लेंगे यहाँ पर क्या रिलीज़ हुआ है। सो, ये है आपके पास जनरल इंस्ट्रक्शंस। जनरल इंस्ट्रक्शंस में सबसे पहले फ़ीस देख लेते हैं। फ़ीस आपकी सेम है क्योंकि ये delhi university से एफिलेटेड है तो कोई चेंजेस नहीं है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ फ़ी रहेगी unreserved OBC and EWS category के लिए। S C S T P W D and women candidates के लिए कोई भी फ़ी यहाँ पर नहीं है। अप्लाई करने का लिंक गाइज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मेनली जो है यहाँ पर कोई कोई भी टी ए डी ए नहीं प्रोवाइड किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन जो है वो आपको स्पेसिफाई किया हुआ है एडवर्टीजमेंट में ही। इसके बाद शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया जान लेते हैं कि ए पी आई स्कोर्स के रिगार्डिंग यहाँ पर क्या दिया हुआ है। सो फ्रेंड्स, ये आपका शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया जो है वो ए पी आई स्कोर के बेसिस पर ही है, हंड्रेड पॉइंट स्केल के बेसिस पर, जहां ग्रेजुएशन पीजी सबके मार्क्स रहेंगे। और शॉर्ट लिस्टिंग के लिए बताया है कि अगर आपको शॉर्ट लिस्ट होना है तो आपका यहाँ पर कम से कम फिफ्टी मार्क्स होने चाहिए अगर आप कॉलेज के लिए सेलेक्ट मतलब यहाँ पर अप्लाई करते हैं। यूनिवर्सिटीज़ के लिए मेंशन रहते हैं सिक्सटी फाइव कम से कम होने चाहिए और अगर आपको कॉलेज में शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया में आना है तो कम से कम फिफ्टी मार्क्स आपके होने चाहिए या फिर इससे ऊपर। तो ये आपके किसके अकॉर्डिंग मार्क्स लगते हैं कि जहाँ आपके graduation, PG, NET, NET plus JRF, PhD और इन सब के आपके मार्क्स रहेंगे, रिसर्च पब्लिकेशन के मार्क्स रहेंगे। हो सकता है आपने एक साल पहले यहाँ पर delhi university में अप्लाई किया हो और हो सकता है कि अब आपने कुछ चेंजेस किए हो, कुछ रिसर्च वर्क किया हो, तो अगर आप एडिट करना चाहो तो आप सेम ही लॉगिन आईडी पासवर्ड से उसे लॉगिन करेंगे और अपना इसमें एडिट कर सकते हैं और दोबारा से अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। वीमेन के लिए यहाँ पर कोई फीस नहीं है, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है अप्लाई करने के लिए। आइए पोर्टल पर जान लेते हैं कहाँ पर मिलेगी हमें नोटिफिकेशन। सो फ्रेंड्स, इनका पेज है S G N D K C dot O R G और ये जो पोजीशन है टीचिंग पोजीशंस रिलीज़ हुई है, faculty vacancies, advertisement for the post of assistant professor, यहाँ से आपको डिटेल्स जो है वो मिल जाएगी। यहाँ से आप सारी डिटेल्स जान सकते हैं। इसके रिगार्डिंग आई होप सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई है। अगर क्लियर हो गई है तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। So guys, thank you and have a nice day.